दोस्तो हमारे रोज मर्रा की जिन्दगी में इस्तमाल होने वाले चीजों को पहले हातों से बनाय जाता था लेकिन आजकल के टेकनोलोजी के जमाने में इनी चीजों को मशिन द्वारा फैक्टरी में बनाय जाता है जिन सिजों को बनाने में पहले घंटों लग जाते थे लेकिन अब कुछ चंद मिंटों में बन जाती है तो दोस्तों बने रहे इस वीडियो के साथ यह वीडियो आपका काफी सारा ग्यान बड़ा देगा सब्सक्राइब किजिए IT Machine Hindi चैनल को और इस बेल आइकन को दबा कर आल पर सिलेट कर दिजे Machine and Gazette रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमबर चार पर है च्विंगम दोस्तो आपने बचपन में कई सारे अलग-अलग फ्लेवर की चिंगम जरूर खाये होंगे और कुछ लोग अभी भी खाते ही होंगे और बचपन में हमें यह बताया जाता था कि चिंगम सुवर की चमड़ी से बनाये जाता है क्या सच में चिंगम चमड़ी से बनता है या किसी और चीज से तो चलिए जानते हैं इसके पीछे का सच दोस्तो जो चीज इस चिंगम को रबर जैसा बनाती है वा सुवर की चमड़ी ना होकर असल में पेड़ों से निकली हुई गम होती है और इसे खाने से हमें कोई भी हानी नहीं होती इस गम को सबसे पहले एक बड़े से मिक्सर में डाला जाता है बाद में उसके उपर कलर और फ्लेवर को मिलाया जाता है और जैसे ही या सारे चीजे मिक्स होने लगती है वैसे ही इसके उपर से ग्लुकोज डाला जाता है जिसकी वज़े से जब हम चिंगम चबाते हैं तब उसमें से मिठी टेस्ट आती है आब इसे गरम करके 20 मिनिट तक अच्छे सा मिक्स किया जाता है दोस्तों इसे देखने से ही मेरे मूँ में पानी आ रहा है 20 मिनिट के बाद यह एक आटे का रूप ले लेता है बाद में इसे एक्सक्लीडर में डाले जाता है जहां उसे काफी प्रेशर से दवाये जाता है जिसके कारण वह एक छोटे से होल से बार निकलते है और चिंगम खाने लायक आकार में तब दिल हो जाता है इस गम के लंबे रसी को छोटे छोटे आकार में काटा जाता है दोस्तो इसे अगर रैपर में ऐसा ही पैक किया जाए तो यह रैपर को चिपक सकता है तो इसके लिए इसे कुछ मिनिट के लिए 2-3 डिगरी सेलसियस पर रखा जाता है और काफी तेजी से इस गम को रैपर में पैक किया जाता है और इस तरह से बनाय जाता है चिंगम नमबर 3 ब्रेड मेकिंग मशीन दोस्तो ब्रेड बनाने के लिए सबसे पहले आटे और पानी को एक बड़े ब्लेंडर में डाला जाता है यह blender आटे और पानी को mix करने का काम करता है इन सभी setting को आगे लगे पैनल की मदद से change किया जा सकता है आटा अच्छे से mix होने के बाद उसे दूसरे machine में डाला जाता है जिसका काम आटे को गोल-गोल घुमाती हुए आगे की तरह बेज देती है जहां उसके उपर सुखा आटा डाला जाता है ताकि यह मशिन पर ना चिपके अब इन आटे को कन्वेयर के जरीए आगे दूसरे machine में बेजे जाता है यह machine इनके अलग-अलग shape बना कर नीचे बसे container में डाल देती है जहां उनका shape लंबा हो जाता है अब इने काफी बड़े कन्वेयर पर ले जाया जाता है जहां सबसे पहले इसका temperature घटाया जाता है अब इनकी उपर हलका सा dry food डाला जाता है इतना होने की बाद अब उनको oven की नीचे से गुजरा जाता है 15-20 मिनट तक पकने के बाद यह फूल कर लाल हो जाते है नंबर दो पर है sneakers bar दोस्तो स्नीकर बार popular बार में से एक है जो की बहुत सारे नट से भरा होता है और बहुत से लोग इसे बड़े मज़े से खाते हैं और यह मेरा फेवरेट भी है दोस्तो स्नीकर्स को बनाने के लिए सबसे पहले एक बड़े से मिकसर में कोको, मिल्क और शूगर को मिक्स करके उसका एक चॉकलेटी मिक्चर बनाया जाता है और वहीं दूसरी मशिन में वाइट एक, शूगर और सॉल डाल कर उसे मिक्स करते हैं उसके बाद उसमें पीनट बटर को एड़ करते हैं और उसे भी अच्छे से mix किया जता है mix होने के बाद उसके उपर से grind किये गए peanuts के बारी crush को डाला जता है और इसी तरीके से स्नीकर में इस्तमाल होने वाले material को बनाया जता है उसके बाद उन्हें एक cutting machine पर ले जाया जता है जहां उन्हें स्नीकर्स के आकार में cut किया जता है इतना हो जाने के बाद उन्हें conveyor के जरीए आगे oven के नीचे से गुजारा जता है और अच्छी तरीके से पक जाने के बाद स्नीकर पूरी तरीके से तयार हो जता है और आखिर में उन्हें wrapper में pack किया जता है और मार्केट में बेचने के लिए बेच दिया जता है दोस्तो स्टीक आइस क्रीम बनाने के लिए सबसे पहले उसका फ्लेवर डिसाइड किया जता है और उसका लिक्वीड बनाय जता है या जो आप वीडियो में देख रहे हैं या औरेंज फ्लेवर है इस liquid को फिर एक container में डाला जाता है जिसके नीचे एक freezer लगा होता है जैसे जैसे ये platform आगे बढ़ता है वैसे वैसे liquid उसमें गिरता जाता है और नीचे से वह freeze होना शुरू कर देता है थोड़ा थंडा होने के बाद उसके उपर से लकडी का stick लगाया जाता है जब वह पुरा वर्प की तरह हो जाता है तो दूसरा machine उसी stick को पकड़ कर उसे बाहर निकालता है अब इन ice cream को एक conveyer पर डाला जाता है जहां पर उन्हें plastic pouch में pack किया जाता है और market में हमें देखने को मिल जाती है दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर ये information आपको useful लगी तो इस वीडियो को एक like कर देना और इस वीडियो को अपने दोस्तों को दिखाने के लिए facebook और whatsapp पर share भी कर देना अगर इस वीडियो को आप पहली बार देख रहे हो तो IT Machine Hindi चैनल को subscribe भी कर लेना क्योंकि ऐसे ही वीडियो मैं लाता रहता हूं तो मिलता हूं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए बाबाई